दुनिया वैसे ही परेशान है एक महामारी को लेकर, कोरोना वायरस को लेकर, और ऐसे में चीन अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा है। सिक्किम सीमा पर भारत और चीन सैनिकों के बीच झड़प हुई है, दोनों तरफ से जवानों को हल्की चोटें भी आई हैं। तो स्टूडेंट, आप सब देख रहे हैं Gurukul Hub यूट्यूब चैनल, और यहाँ पर मैं अभी की लेटेस्ट न्यूज़ लेकर आया हूँ कि भारत और चीन के बीच जंग की तैयारी की लगभग शुरुआत यहाँ पर आप देख सकते हैं। ये अभी की लेटेस्ट न्यूज़ है। सिक्किम सीमा पर काफ़ी समय बाद फिर से एक भारत और चीन के सैनिकों के बीच टकराव और झड़प हुई है। उत्तरी सिक्किम में शनिवार को भारत और चीन सैनिक आमने सामने आ गए और टकराव हुआ है। भारतीय सेना के सूत्रों ने इसकी जानकारी दी। बता दें कि इसके इलाके में चीनी और भारतीय सैनिकों के बीच लंबे समय के बाद यह टकराव देखने को मिला है। भारतीय सेना के सूत्रों ने बताया कि उत्तरी सिक्किम इलाके में भारत और चीन के सैनिकों में टकराव हुआ और दोनों ओर से भारी तनाव और बहसबाजी हुई। इतना ही नहीं, इस टकराव में दोनों तरफ के सैनिकों को चोटें भी आई हैं। हालांकि इस टकराव को स्थानीय स्तर के हस्तक्षेप और बाहर बातचीत के बाद सुलझा लिया गया है। लेकिन इस तरह की हिमाकत अगर ऐसे समय में आई है जब दुनिया ऑलरेडी पहले से परेशान है कोरोना वायरस जैसी महामारी को लेकर, तो वो काफ़ी शर्मनाक हो जाता है। एएनआई के ट्विटर हैंडल से आया है कि incidents of face off between India and Chinese soldiers in North Sikkim did take place. Aggressive behavior or and minor injuries occurred on both sides. Troops uh, disengaged after local level uh, interaction and dialogue, Indian Army source. तो एएनआई के ट्विटर हैंडल से ये जानकारी शेयर हुई है। तो यहाँ पर अगर बता दें कि ये मामला जो है, ये हालांकि मामला साल 2017 का मामला है, जो कि भारत और चीन के बीच तिहत्तर दिनों तक डोकलम विवाद, ठीक है, डोकलम विवाद आपने सुना होगा, डोकलम विवाद पर गतिरोध चला और 2017 में 16 जून से जब तब गतिरोध शुरू हुआ था, जब भारतीय सेना ने भारत के चिकन नेक कॉरिडोर के पास चीनी सैनिकों को एक सड़क का निर्माण करने से रोक दिया था। ठीक है, तो चीन हमेशा ऐसी हरकतें करता है कि वो चाहता है कि एक छत्र राज हो और सब कुछ उसके हिसाब से चलना चाहिए, लेकिन भारत ने उसको रोक दिया और यह गतिरोध करीब तिहत्तर दिन तक चला और दोनों देशों के सैनिकों को पीछे हटने के बाद खत्म हुआ था। चीन ऐसे इलाके में सड़क बना रहा था जो भूटान भी अपना बताता है। तो चीन हमेशा ऐसी हिमाकत करता आया और फिर इस बार उन्होंने एक ऐसा किया है। और जब भी कोई विवाद होता है तो तय प्रोटोकॉल के मुताबिक दोनों सीमाएं इसे दो, दोनों देशों की जो सेनाएं होती हैं इसे सुलझा देती हैं। लंबे समय बाद उत्तर सिक्किम इलाके में भारत और चीन के सैनिकों के बीच यह तनाव देखने को मिला है। तो कोई भी और अहम जानकारी होगी तो मैं आपके साथ जरूर शेयर करूंगा इस वीडियो को। इसी तरह की और न्यूज़ के लिए, इसी तरह की अहम जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करके चलें, इसे लाइक कर दें, शेयर कर दें। धन्यवाद।